हम लोग HTML, CSS और PHP को यूज़ करके एक Registration Form क्रिएट कर रहे थे और क्रड ऑपरेशन को परफॉर्म कर रहे थे। यहाँ पे मैंने आपको दिखाया था पिछले वीडियोस के अकॉर्डिंग कि हम ये फॉर्म क्रिएट करेंगे, इसका डेटा डेटाबेस के अंदर स्टोर करेंगे ताकि ये जो डेटा है आपका लॉस ना हो, कहीं ना कहीं स्टोर कर सको। और एट द सेम टाइम उस डेटा को हम लोग अपने पेज के ऊपर डिस्प्ले कराएंगे, उसको डिलीट करेंगे, अपडेट करेंगे और ये ऑपरेशंस जो है हम लोग परफॉर्म करेंगे। अगर आपने इस सीरीज़ को अब तक फॉलो अप नहीं किया है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से आप सारे वीडियोस को जा करके देख सकते हो। अपने लास्ट वीडियोस के अकॉर्डिंग अगर मैं बात करूं तो हमने इतना काम जो है वो पूरा कर लिया है और हमारा फॉर्म ऑलमोस्ट बन करके तैयार है। इसके बाद बस हमें यहाँ पे क्रड ऑपरेशन को परफॉर्म करना है। आप देखोगे तो आज के वीडियो के अंदर इसको एक स्टेप और आगे लेकर के जाएंगे ताकि ये दिखने में थोड़ा सा हमें बेटर लगे। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पे न्यू हैं तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। चलिए जी, तो ये मेरा लास्ट वीडियो का कोड है और जहाँ तक मुझे याद है मैंने ये जो सेलेक्ट बॉक्स के यहाँ का एरो था ना, उसे मैंने यहाँ से रिमूव कर दिया था। ऑल राइट, इसके आगे का काम हम लोग पूरा करते हैं। तो इसी को मैंने यहाँ से कर लिया कॉपी। कॉपी करने के बाद मैं यहाँ पे नीचे कर देता हूँ पेस्ट। पेस्ट करने के बाद मैंने कहा इसकी मुझे यहाँ पे स्टाइलिंग करनी है, तो मैंने इसको प्रोवाइड किया। इसके अंदर कंटेंट क्या रहेगा, मैंने कहा ये खाली रहेगा। और बेसिकली मैं सूडो एलिमेंट्स का यूज़ कर रहा हूँ जो हमारे बिफोर आफ्टर होते हैं। तो यहाँ पे मैं बिफोर जो है वो प्रोवाइड कर रहा हूँ कि पहले कैसा रहेगा, बाद में कैसा बन जाएगा। पोजीशन कर देंगे हम लोग इसकी एब्सोल्यूट। टॉप से एक स्पेस मेंटेन कर देता हूँ, ये थोड़ा सा ख़राब हो गया। So let's go with top से मैंने कहा इसको ज़ीरो रहेगा। राइट हैंड साइड पे एलोकेट कर दिया मैंने इसको ज़ीरो और एक बॉर्डर जो है मैंने इसको प्रोवाइड किया। बॉर्डर कह दिया मैंने let's go with eight pixel solid black. आप ब्लैक नहीं भी लिखोगे, सॉलिड लिख के छोड़ दोगे तो भी बाय डिफ़ॉल्ट आपका ब्लैक रहता है। अब जो बॉर्डर आएगा उसका कलर किस तरीके का होगा वो मैं यहाँ पे स्पेसिफाई कर रहा हूँ। आपको समझाने के लिए ना थोड़ी देर के लिए मैं यहाँ पे कलर स्पेसिफाई कर देता हूँ। Let's go with red, green, pink and black. आपने बैकग्राउंड में कोई और कलर रखा है, मैंने पर्पल रखा हुआ है, वॉलेट रखा है, तो इसके हिसाब से कलर को चेंज कर लेना। यहाँ पे ना बेसिकली आपका एक बॉक्स बन के आएगा। हमारे केस में नहीं आया, कुछ ना कुछ हमने फॉल्ट किया है। ऑल राइट, थोड़ा सा यहाँ पे चेंजेस करते हैं। ये जो मैंने सेलेक्ट बॉक्स के अंदर क्लास लगा दिया है ना, मैं इसको यहाँ से हटा देता हूँ और इस सेलेक्ट बॉक्स के जस्ट ऊपर एक डिव मैं यहाँ पे क्रिएट कर रहा हूँ और उस डिव को हम क्लोज करेंगे इस जगह पे। ऑल राइट, और इसमें मैं वो वाला क्लास जो है वो स्पेसिफाई कर देता हूँ इस जगह पे। अब इसके बाद मैंने प्राइवेट ब्राउजिंग के अंदर अगेन ओपन किया है तो आप देखोगे कुछ ऐसा ही आपको दिखाई देगा। और ये फिर वही मिस्टेक हो गया, यहाँ नहीं रहेगा, डिव बनाया है डिव में रहेगा। सेव किया, प्राइवेट ब्राउजिंग पे ओपन कर लिया है ताकि हिस्ट्री वगैरह का फॉल्ट ना आए। तो आपका सेलेक्ट कुछ उस तरीके का चला गया जो कि खैर ख़राब है बट स्टिल।
जो हमने बनाया था वो आपको इस जगह पे दिखेगा अलग अलग कलर्स का। फिर से देखो कोड में क्या चेंज किया मैंने। मैंने इस सेलेक्ट के ऊपर एक डिव लगा दिया और सेलेक्ट के बाद उसे क्लोज कर दिया, ठीक है। और उस डिव के अंदर एक क्लास मैंने स्पेसिफाई कर दी, वही जो हमारा ऑलरेडी था। और उसके बाद इस जगह पे तो आपका सब कुछ जो है वो नॉर्मल रहेगा। अब ये जो है ना ऊपर, इसके बाद आपको देना है सेलेक्ट टैग, क्योंकि मैंने एक डिव ऊपर खिसका दिया उसको, तो ये चेंजेस आपको यहाँ पे करना है। सेव और रिफ्रेश करेंगे तो ये पहले के मुकाबले खैर, या फिर ये थोड़ा सा कंफ्यूजिंग हो रहा है बिकॉज ऑफ सेलेक्ट और select box. Let's make it custom underscore select, कि भाई मेरा बनाया हुआ सेलेक्ट बॉक्स है, ठीक है। कस्टम सेलेक्ट मैं इसका नाम दे देता हूँ और यहाँ से कर लिया मैंने कॉपी, जहाँ जहाँ मैंने डॉट सेलेक्ट बॉक्स दिया था उस जगह पे मैं इसको कर रहा हूँ कस्टम सेलेक्ट। नाम चेंज करने से कुछ नहीं होगा, बट जो मैं कंफ्यूज हो रहा हूँ एटलीस्ट मैं उसको सॉल्व कर पाऊँगा यहाँ पे। और यहाँ डॉट भी लगाना है, डॉट हमारा छूट गया। सेव करके यहाँ आकर के रिफ्रेश करेंगे, स्टिल वही है हमारे पास। ऑल राइट, सो मैंने इसको साइड में रखा हुआ है और जूम वापस पहले की तरह कर देता हूँ। यहाँ पे क्योंकि हमने इसमें चेंजेस किए हैं तो अब ये जो हाइट है ना, ये हटा करके आप इसे हंड्रेड परसेंट एलोकेट करो ताकि ये पूरा स्क्रीन जो है वो कवर अप करे, ठीक है। कुछ इस तरीके का इम्पैक्ट आया। अभी वेबकिट अपीयरेंस वाली लाइन को एक काम करते हैं, हम लोग यहाँ से ऊपर ले जाते हैं। तो वेबकिट अपीयरेंस और ये दोनों लाइनों को मैं यहाँ से कट कर रहा हूँ और इसमें टॉप पे जा कर के मैंने उसको पेस्ट किया। यहाँ से इस गैप को रिमूव करेंगे, सेव एंड रिफ्रेश करेंगे और एक पैडिंग भी यहाँ पे हम लोग एलोकेट कर देते हैं कि गैप मेंटेन करना है। तो यहाँ पे मैंने इसको प्रोवाइड किया पैडिंग टॉप और बॉटम से 8 pixels and left and right से 10 पिक्सल। सेम चीज़ जो हमने अपने टेक्स्ट बॉक्सेस के लिए किया है, मैंने इसके लिए भी वही प्रोवाइड किया, तो ये थोड़ा सा पहले के मुकाबले दिखने में बेटर हो गया। ऑल राइट, सो इसे एज इट इज़ कॉपी करो, चेंजेस करने के कारण कन्फ्यूजन्स हैं, और इसके ऊपर आ जाओ, एज इट इज़ इसको आपको पेस्ट कर देना है और दो चार लाइनों की CSS यहाँ भी आपकी बनेगी। सबसे पहले तो पोजीशन कर दो यहाँ पे रिलेटिव, विड्थ हो जाएगा आपका हंड्रेड परसेंट और जो हाइट है वो हो जाएगा आपका थर्टी सेवन पिक्सल। अपने हिसाब से कम ज़्यादा करके देख लेना। सेव एंड रिफ्रेश करेंगे, वापस हमारा ये पहले की तरह हो जाएगा। सही से कोड दिखा देता हूँ मैं आपको जूम करके क्या क्या चेंजेस हमने किए हैं। कस्टम सेलेक्ट किया नाम और उसके ऊपर वाले लाइन में ये लगा दिया जहाँ पे सिर्फ कस्टम सेलेक्ट है, इस जगह पे सेलेक्ट टैग के साथ है और नीचे उसके हमारा बिफोर के साथ है। अब बारी आती है हमारा चेंजेस करने के बाद, वो हमारा थोड़ा सा बिगड़ गया, वो जो यहाँ कलर आया था ना वो हमारा बिगड़ गया। ऑल राइट, इसी के साथ साथ जो ये वाली लाइन है ना हमारी सेलेक्ट वाली, इसमें से इस पोजीशन रिलेटिव को हटा दो।
इतना कह के मैंने सेव किया, यहाँ आके रिफ़्रेश किया तो अब मेरा ये देखने को मिलेगा। I am so sorry but अगर कोई कंफ्यूज हुआ है तो प्लीज़ दोबारा बैक करके इस वीडियो को देखें, आपको समझ में आएगा। ज़्यादा चेंजेस नहीं है, बस ये एक लाइन ऐड की है एंड पिछले वीडियोस के अकॉर्डिंग छोटे मोटे फॉल्ट्स जो हैं वो यहाँ आकर के हमने रिमूव कर दिया। तो अब आप यहाँ पे देख सकते हो कि एक कलरफुल चीज़ें मुझे यहाँ पे देखने को मिलेंगी चार एंगल पे। खैर ये पहले भी आ गया था बट चेंजेस करने के कारण वो हमारा ख़राब हो गया। अब मैं क्या चाहता हूँ इसको कि मेरे रिक्वायरमेंट के हिसाब से, ये देखो वो पहले जो था वो बहुत ब्लैक सा था, मैं कुछ इस तरीके का इसको बनाना चाहता हूँ, थोड़ा सा लाइट रहे आपके हिसाब से और कस्टम ये प्रॉपर हमें देखने को मिले। लेकिन उससे पहले मैं आपको डोमेन रेसर के बारे में बताना चाहूँगा। अगर आप अपने बिजनेस को ऑनलाइन लेकर के आना चाहते हो तो आप डोमेन रेसर डॉट कॉम पर आकर के वेब होस्टिंग वाले पेज पे आएंगे और डोमेन रेसर आपको web hosting and domain name की सर्विसेज यहाँ पे प्रोवाइड करते हैं। अगर हम यहाँ पे प्राइसिंग प्लान की बात करें तो फिफ्टी नाइन रुपीज़ पर मंथ से स्टार्ट होकर के two forty nine rupees per month तक प्राइसेस जो हैं वो वेरी करते हैं। पर्सनल प्लान के अंदर आप एक वेबसाइट को होस्ट कर सकते हो, अनलिमिटेड एसएसडी की स्टोरेज है, अनलिमिटेड ईमेल एड्रेस क्रिएट कर सकते हो, बैंडविड्थ अनलिमिटेड, लाइट स्पीड की टेक्नोलॉजी है और प्रीमियम एसईओ टूल आपको फ्री मिल जाता है। सिल्वर प्लान के अंदर आप तीन वेबसाइट को होस्ट कर सकते हो, बाकी सारी चीज़ें सेम है और अनलिमिटेड है। एडवांस प्लान के अंदर आपको एक डोमेन नेम फ्री मिल जाता है, अनलिमिटेड वेबसाइट को आप यहाँ पे होस्ट कर सकते हो, बाकी सारी चीज़ें सेम है और अनलिमिटेड है। और इन तीनों ही प्लान में प्रीमियम एसईओ टूल आपको फ्री मिलता है। बेसिक प्लान की अगर हम बात करें तो एक वेबसाइट को होस्ट कर सकते हैं, एक जीबी की स्टोरेज है, दस ईमेल एड्रेस क्रिएट कर सकते हैं, पाँच जीबी की बैंडविड्थ है और लाइट स्पीड की टेक्नोलॉजी है। तो आप डोमेन रेसर डॉट कॉम पर आकर के अपने रिक्वायरमेंट, अपने बजट के हिसाब से कोई भी होस्टिंग प्लान सेलेक्ट कर सकते हो। ऑलराइट, सो इसके आगे का काम हम लोग पूरा करते हैं फटाफट। ये जो कलर्स थे आपको बताने के लिए थे एक्चुअली कि हाँ कलर देख लो, दिख रहा है कुछ ऐसा। रियलिटी में मुझे ऐसा कलर नहीं रखना, तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, ये लास्ट वाले को पहले तो मैं यहाँ पे ट्रांसपेरेंट मार देता हूँ और यहाँ आकर के आपको दिखा देता हूँ। तो एक कलर गायब हो गया। तो बेसिकली मैं इसको भी हटाऊँगा और राइट वाले को भी हटा दूंगा, टॉप वाले को रखूँगा और उसको भी कुछ अपने तरीके से अलाइन करूँगा। तो मैं इसको यहाँ से कॉपी कर रहा हूँ, पिंक की जगह पे पेस्ट कर दिया, ग्रीन की जगह पे पेस्ट कर दिया, अब बच गया आपका स्टार्टिंग में रेड। सेव और रिफ्रेश करूँगा तो ये एरो आ गया, इसको भी मैं ग्रे कलर का दे दूंगा या जो हमारे फॉर्म में चलता आ रहा है वही रख लेते हैं, देखने में अच्छा लगेगा। So let's go with this colour, hash के साथ उसको पेस्ट करें। यहाँ पे आकर के मैं सेव कर रहा हूँ और यहाँ से मैंने रिफ्रेश किया तो ऑब्वियसली मेरे लुक को वो जच रहा है। अब एक चीज़ का फॉल्ट है यहाँ पे, देखो जब मैं यहाँ क्लिक करता हूँ तो सेलेक्ट बॉक्स काम करता है, जब मैं यहाँ क्लिक करता हूँ तो काम नहीं करता उस एरो के ऊपर, ठीक है। तो वो भी हमें सही करना है और ये ऊपर चिपक गया है, इसको भी हमें यहाँ पे करेक्ट करना है। तो जो मैंने बॉर्डर वगैरह लगा रखे थे ना, या ऊपर से ये टॉप से ज़ीरो कर रखा था मैंने समझाने के टाइम पे, फिलहाल इसको ट्वेल्व पिक्सल कर रहा हूँ। पिक्सल लगाना मत भूल जाना यहाँ पे, याद से लगाए।
और राइट वाले को मैंने यहाँ पे किया कि 10 पिक्सल का एक गैप जो है वो मेंटेन कर। तो आप देखोगे ये बेटर है, बट स्टिल मैं इसके ऊपर क्लिक कर रहा हूँ, कुछ नहीं हो रहा, कहीं और क्लिक करने पे ये खुल रहा है। तो इसके ऊपर एक इवेंट जनरेट करना पड़ेगा, उसको भी फटाफट से देख लेते हैं हम लोग। यहाँ पे आकर के मैंने इसको स्पेसिफाई किया पॉइंटर इवेंट्स नन, सेव किया और यहाँ आकर के रिफ्रेश किया। तो अब अगर मैं क्लिक करता हूँ तो ये काम करेगा। कहीं भी क्लिक कर लो, आपका सेलेक्ट बॉक्स जो है वो प्रॉपरली आपके सामने विजिबल है और कस्टम बन करके आया है। ये सीरीज़ के स्टार्टिंग में ही कहा था सारा कुछ कस्टम है, अपने हिसाब से हम लोग इसको डिज़ाइन करेंगे। अब बारी आती है कि जब इन सब के ऊपर फोकस हो, यानी कि जब क्लिक हो, कोई एक एक्टिव हो, तो क्या किया जाए, तो उसके हिसाब से भी कुछ ना कुछ चेंजेस तो करने पड़ेंगे। तो यहाँ पे मैं आ गया और यहाँ पे आने के बाद इनपुट फील्ड तक मैंने यहाँ से कर लिया कॉपी, नीचे आकर के मैंने कर दिया पेस्ट। पेस्ट करने के बाद डॉट यहाँ पे मैंने स्पेसिफाई किया इनपुट। अब ये इनपुट मैंने कहीं ना कहीं ये मेरा टैग है, या फिर एक यहाँ पे आकर के हम देख लेते हैं सही तरीके से। ये देख रहे हो आप, हर एक इनपुट बॉक्स को मैंने क्लास दे रखा है इनपुट फोकस, यानी कि जब उसके ऊपर कर्सर जाए या बाय डिफ़ॉल्ट जब वो उसके ऊपर कोई बंदा काम करे कुछ, तो वो कैसा दिखेगा। तो मैंने यहाँ पे स्पेसिफाई किया फोकस और इसकी स्टाइलिंग मैं यहाँ पे करना चाहता हूँ। मैंने कहा एक बॉर्डर जो है वो लगाना है वन पिक्सल का सॉलिड फॉर्मेट में, और कलर कोड जो है वो रहेगा आपका hash F E C one zero seven. ये मैंने इसको प्रोवाइड किया। मैं इसको सेव कर देता हूँ और यहाँ आकर के रिफ़्रेश करता हूँ। अब आप देखोगे जैसे ही मैं इसके ऊपर क्लिक कर रहा हूँ ना, तो एक कलर आपको दिखेगा। सी दिस, मैं यहाँ से हटा देता हूँ और जूम करके दिखाता हूँ। इनिशियली ये वॉलेट या पर्पल कलर का है, क्लिक करने पे थोड़ा सा येलोइश या गोल्डन येलो कलर का ये हो रहा है, ठीक है। तो ये आप अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से इसको सेट कर लो। मैं फ़िलहाल के लिए इसको यहाँ से पर्पल कर देता हूँ और आपको सेव करके यहाँ पे उसको चेक कराता हूँ। तो आप देखोगे ये पहले के मुकाबले आपको थोड़ा सा गाढ़ा यानी कि डार्क होता हुआ यहाँ पे विजिबल होगा। टेक्स्ट एरिया के लिए भी सेम कर लेते हैं क्योंकि उसके अंदर ये काम नहीं कर रहा। सो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे पूरा का पूरा मैंने कॉपी कर लिया और यहाँ आकर के कॉमा पेस्ट और इस इनपुट की जगह पे जो हमारा टेक्स्ट एरिया था वो मैंने यहाँ पे टाइप कर दिया। सेव किया और यहाँ आकर के एक बार रिफ्रेश करते हैं, देखते हैं टेक्स्ट एरिया पे काम कर रहा है क्या नहीं कर रहा। स्पेलिंग मिस्टेक है, ठीक है, अब बेटर है। तो सारी चीज़ें हमारी यहाँ पे सही तरीके से काम कर रही है, बट सेलेक्ट बॉक्स नहीं कर रहा। खैर कोई बात नहीं, कॉमा अगेन पेस्ट किया और ये रहेगा हमारा सेलेक्ट टैग।
बिना डॉट के, ये ध्यान देना। सेव और यहाँ आकर के उसको मैंने रिफ्रेश किया। लेट्स सी ये हमारा चलता है कि नहीं चलता है। होपफुली आप देखोगे वो डार्क हो गया, ठीक है। तो सब चीज़ों के ऊपर फोकस करने के ऊपर वो हमारा कस्टम कलर जो है वो डिस्प्ले कर रहा है। एक बार आप इस कोड को थोड़ा सा सही तरीके से देख लो। सेलेक्ट बॉक्स में यहाँ क्या चेंजेस हुए थे आप देख लो। ये चार पांच लाइनों को वीडियो को पॉज करके देखें क्या चेंजेस किए गए हैं। और इस जगह पे आप देखें यहाँ से क्या चेंजेस किए गए हैं इस जगह पे, इसको प्रॉपर एज इट इज़ लिखें आप, उसके बाद सेम इसको लिखें एंड इसको भी आपको एज इट इज़ टाइप करना है। आपका जो कोड है वो प्रॉपर तरीके से काम करेगा। नेक्स्ट वीडियो के अंदर इसको एक स्टेप और आगे लेकर के जाएंगे। उम्मीद करता हूँ आपने मेरे सीरीज़ को फॉलो करते हुए इतना पोर्शन अब तक क्रिएट कर लिया होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक करें एंड कमेंट में अपना फीडबैक ज़रूर दें। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। Thanks for watching guys.